अलो दोस्तो आप सभी का सागत हैं संसकार कोचेंग एकेडमी की ओलाइन कलासों में तो बच्छो आज मैं आपके लिए लिख रहे हूं समाजिक विग्यान का पेपर जो इस बार अनेस में आने वाला है तो मैं आपको वही पंदरा क्यूशन बताऊँगा जो इस बार अनेस के पेपर में आएंगे तो वीडियो में बने रहे हैं मेरे साथ और ये पंदरा में से पंदरा नमर आपको लेकर आने हैं तो पहला क्यूशन आपका मिताली एक मान्चितर में अपने सहर और संगाबाद को खोजना चाहती है इसके लिए उसे उस इस्तान के समन्द में क्या जानना चाहिए तो आपका आंसर है अकसांस का देसांतर यानि उसे अकसांस का ग्यान होना चाहिए और देशांतर का ग्यान होना चाहिए तो तीसरा एकडम करेक्ट आंसर होगा आगे 47 क्यूशन किस परकार के वनों में सुस्क गरीश में रितु के समय लगबग 6-8 सप्ता तक वरिक्स अपने पत्ते गिरा देते हैं तो 47 का आपका क्यूशन है उशन कटी बन दिये परन पाति वन में क्या करते हैं वरिक्स 6-8 सप्ता के लिए अपने पत्ते गिरा देते हैं तो दूसरा एकडम करेक्ट आंसर होगा आगे अगला क्यूशन है जून के मद्य में पश्चिमी गाट के साथ साथ होने वाली वर्षा का मुख्य कारण लिकिये तो इसका मुख्य कारण होगा इस्तानिये पवने मुख्य कारण क्या होगा भई इस्तानिये पवने होगा तो छोता एकडम करेक्ट आंसर होगा आगे 49 क्यूशन है सूती वर्षतर रबड, खाते, तेल कागज किस परकार के उद्योग के उदारन है तो इसका पहला होगा भई क्रिश ये आधारित उद्योग के उदारन है तो 49 होगा पहला आपको बरके आना है आगे चलते हैं तो आपका 50 से क्यूशन है मान चितर पर 10 हैगी निदी आर का पहचानी यानि इस नदी को आपको पहचानना है कि ये कौन सी नदी है तो ये कौन सी नदी है भई इस नदी का नाम है महा नदी इस नदी का क्या नाम है महा नदी नाम है आगे अगला किसन ने दिये गए मान चितर का अवलोकन करे तथा जून से सितंबर के मद्दे 20 cm से कम वर्षा वाले चाहें की चेतर को पैचाने यानि आपको ये चाहें की चेतर दे रखा है वई जिसमें क्या होती है वर्षा 20 cm से कम होती है तो इसे आपको पैचाने है तो ये कौन सा चेतर आपका अरावली पहाडी के पश्ची में किनारे ये दे रखा आपको तो आपका तीसरा एकदम करेक्ट आंसर होगा आगे चलते हैं तो आपका अगला किसन है लोह चेतर आइसर मुख्यत है निमने मेशी किस में पाया जाता है तो छोटा नागपुर पठार इस पठार में क्या पाये जाते हैं भई लोह आइसर के पाये जाते है तो इसका तीसरा एकदम करेक्ट आंसर होगा आगे अगला किसन है पंजाब में भूमी निमनी करेंड का मुख्य कारण क्या है तो अतिस हिंचे इसका मुख्य कारण है चोता आंसर एकडम से आंसर होगा आगे चोपना केशन है वर्चा रितु में उगाई जाने वाली फसलों को कहते हैं कि वर्चा रितु में उगाई जाने वाली फसलों को क्या कहते हैं भई खरीप की फसल कहते हैं तो B एकदम correct answer होगा आगे अगला किशना उस परदेश को पहचाने जाम पर भूमे सेरक्षन के लिए CD नुमा क्रिशी की जाती है तो इसका चोता एकदम correct answer होगा चोता क्या भई पहाडिया पाडियों पर क्या होती है CD नुमा क्रिशी होती है आगे चपनवा क्रिशना निमन लिकित में से कौन से राज्य वाकेंदर साशित परदेश चीत रितु में पश्चिम विच्छोब के कारण वर्षा प्राप्ते करता है तो आपका चपनवा का answer होगा चोता तमिल नडू है पुडू चेरी तो ये दो एक तो भाई केंदर साशित परदेश है और दूसरा राज्य है जो क्या करते है पश्चिम विच्छोब के कारण वर्षा प्राप्ते करते हैं अगे अगला क्यूशन आपका फलीदार फसलों का उदारण है आपको फलीदार फसलों का उदारण बताना है तो जो आपके दाले होती है वो कैसी पसले होती है भई फलीदार फसले होती है तो पहला एकदम करेक्ट आंसर होगा अगे अगला क्यूशन आपका केरल और करनाटक में पूर्व मांसोन वर्षन को किस नाम से जाना जाता है तो किस नाम से जाना जाता है आम्र वर्षा नाम से जाना जाता है तो आपका तीसरा एकदम करेक्ट आंसर होगा अगला क्यूशन आपका की सोर्य बारत में समूंदर तल से 14206m के उँस्चाई पर इस्थी ट्यों पर रहता है, उस इस्थान को पाचाने जहां पर वह है रहता है, यानि इस उँन्चाई पर उने वाले चेहर को आपको पाचानत है तो इसका अंसोर ने आपका c- विशाखा पटनम, विशाखा पटनम एगदम करेक्ट आंसूर है तो आपका थीसरा एकडम करेक्ट आंसर होगा आगे शाटा क्यूशन उपजाव उम्रिता और प्रचूर वर्चन वाले मेदानी बागों में जन्सिंख्या गनेत्यों की संभावना केशी होती है तो साटे का आपको आंसर है उच्छ तो जहां पर भाई उपजाव उम्रिता हो होगी और मेदानी बागों वहां पर जन्सिंख्या क्या होगी उच्छ जन्सिंख्या होगी तो पहला एकडम करेक्ट आंसर होगा तो दोस्तों आज मैंने आपको यह सामाजिक विग्यान के 15 क्यूशन होता है मैं आशा करता हूँ इस बार आप 15 में से 15 नमर लेकर आओगे यदि वीडियो अच्छ लगाओ तो पलीज अपने दोस्तों तक सेर जरूर करना